Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में हमारा एक system of identical cylinders given है और साथ में plates गिवन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फिगर में हमारा सिस्टम है जो दो पेयर्स ऑफ cylinders हैं जो प्लैंक्स और एक दूसरा पेयर जो है हमारा वो फ्लोर और प्लैंक के बीच में। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि सिलेंडर सारे आइडेंटिकल हैं और किसी भी कंटैक्ट पे कोई स्लिपिंग नहीं हो रही है। तो हमें बताना है कि अगर अपर प्लेट का वेलोसिटी 2v है और लोअर प्लेट का v है अपोजिट डायरेक्शंस में, तो अपर सिलेंडर और लोअर सिलेंडर की जो एंगुलर स्पीड होगा उनका रेशियो क्या होगा। तो यहाँ पे क्योंकि आइडेंटिकल हैं तो आप इन दोनों में से यानी अपर सिलेंडर और लोअर सिलेंडर पेयर्स में से आप कोई भी एक एक पे फोकस कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे अगर देख सकते हो अगर स्लिपिंग नहीं है तो ये जो हमारा सिलेंडर होगा अपर सिलेंडर इसकी वेलोसिटी अगर v डैश बोल दें और इस डायरेक्शन में हम ओमेगा डैश बोल देते हैं, यानी क्लॉकवाइज होगा ओमेगा डैश उसके लिए, तो ये जो दूसरा अपर सिलेंडर है उसके लिए भी सेम होगा, तो हमें अलग से उसके लिए इक्वेशन लिखने की ज़रूरत नहीं है। लोअर सिलेंडर के बारे में बात करते हैं तो सपोज़ कि उसका वेलोसिटी इस डायरेक्शन में v डबल डैश हो गया और जो ओमेगा है वो हमारा एंटी क्लॉकवाइज है, वो हम ओमेगा डबल डैश बोल देते हैं। अब अगर हम अपर सिलेंडर की बात करें तो ये सपोज़ हमारा अपर सिलेंडर हो गया, इसका जो पॉइंट ऑफ कंटैक्ट होगा अपर प्लेट के साथ उसको हम Q बोल देते हैं और लोअर प्लेट के साथ उसको P बोल देते हैं। तो आप देख सकते हो अगर स्लिपिंग नहीं हो रही है तो पॉइंट ऑफ कंटैक्ट जो सिलेंडर का होगा उसका भी वेलोसिटी सेम प्लेट, प्लेट्स का जो भी वेलोसिटी होगा उसके इक्वल होगा। तो Q का हमारा 2v होगा इस डायरेक्शन में और P का हमारा V होगा इस डायरेक्शन में। अब यहाँ पे देखो हमने क्या एज्यूम किया कि अपर सिलेंडर की वेलोसिटी इस डायरेक्शन में v डैश है और इस डायरेक्शन में एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा डैश हमने एज्यूम करी है। अब आपको इस जनरल मोशन करते हुए करते हुए ऑब्जेक्ट का आप देख सकते हो यहाँ पे ये जनरल मोशन कर रहे हैं क्योंकि इसके पास एक एंगुलर वेलोसिटी भी है और कुछ सेंटर ऑफ मास के पास स्पीड भी है। तो ये एंगुलर जनरल मोशन हम कर रहे हैं हमारा, तो आप इस ऑब्जेक्ट पे किसी भी पॉइंट की वेलोसिटी कैसे लिख सकते हो। सपोज अगर हमें P का लिखना है तो VP हमारा हो जाएगा V of P with respect to centre of mass plus V of centre of mass with respect to ground.
अब सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में कोई भी ऑब्जेक्ट अपना जनरल मोशन कर रहा है तो उसके सारे पॉइंट सर्कुलर मोशन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पी भी हमारा सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में सर्कुलर मोशन कर रहा होगा और इसका सेंटर से डिस्टेंस सपोज कैपिटल आर है। तो सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में अगर ये सर्कुलर मोशन कर रहा है तो सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, इस डायरेक्शन में हो जाएगी हमारी ओमेगा डैश आर, क्योंकि आप देख सकते हो ये भी ओमेगा डैश है, या जो कि ओमेगा डैश हमारा क्लॉकवाइज है उससे रोटेट कर रहा होगा, तो ओमेगा डैश आर ऑब्वियसली इसकी वेलोसिटी आएगी इस डायरेक्शन में। फिर आप सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी ऐड करोगे और वो हमारी अपोजिट डायरेक्शन में वी डैश है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये ओमेगा डैश आर हमारा इस डायरेक्शन में आ गया और सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी वी डैश इस डायरेक्शन में आ गया और नेट वेलोसिटी हमारा वी इस डायरेक्शन में है। तो यहाँ से आप अगर इक्वेशन लिखोगे तो आपके पास क्या आएगा, omega dash R minus V dash is equal to V. तो ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गया। अब सिमिलरली क्यू के बारे में बात करें तो वेलोसिटी ऑफ क्यू आप क्या लिखोगे, ओमेगा डैश हमारा क्लॉकवाइज है तो इस डायरेक्शन में सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी आ जाएगी ओमेगा डैश आर और सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी उसी डायरेक्शन में वी डैश, तो ये वी डैश हो गया और क्यू की वेलोसिटी 2v है इस डायरेक्शन में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, इसके लिए अगर हम इक्वेशन लिखें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, omega dash R plus V dash is equal to two V. तो ये हमारा अपर cylinders के लिए हो गया पहला इक्वेशन और दूसरा इक्वेशन। यहाँ से अगर आप दोनों इक्वेशन को ऐड कर दो वन प्लस टू, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, two omega dash R is equal to three V. तो ओमेगा डैश हमारा क्या आ गया, three V by two R. ये अपर सिलेंडर के लिए हो गया। अब लोअर सिलेंडर की आप बात करो तो इसके लिए हम एक डायग्राम बना लेते हैं लोअर सिलेंडर का। अब ये जो अपर पॉइंट है, अपर पॉइंट या टॉप मोस्ट पॉइंट जो सिलेंडर का होगा वो हमारा लोअर प्लेट के साथ कंटैक्ट में है और उसकी वेलोसिटी v हमारी इस डायरेक्शन में है, तो इसका भी वेलोसिटी v हमारा इस डायरेक्शन में आएगा। और यहाँ पे हमने एज्यूम करा है कि ये जो लोअर सिलेंडर है उसका एंगुलर वेलोसिटी एंटी क्लॉकवाइज है, तो इस डायरेक्शन में हमारा इस पॉइंट का वेलोसिटी आएगा omega dash R centre of mass के रिस्पेक्ट में। और फिर हमने साथ में एज्यूम करा था कि सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी भी इसी डायरेक्शन में वी डबल डैश है, तो आप ये ऐड कर दोगे उसमें, तो ये हमारा पॉइंट, ये क्यू डैश अगर हम बोलें तो पॉइंट क्यू डैश का नेट स्पीड आ गया इस डायरेक्शन में।
और ये हमारा अगर स्लिपिंग नहीं हो रही है तो v के इक्वल होगा। तो ये हमारा एक कंडीशन आया। सिमिलरली ये सेकंड जो पॉइंट ऑफ कंटेक्ट है इसका वो ग्राउंड के साथ है पी डैश, और ग्राउंड के साथ है तो उसकी वेलोसिटी ज़ीरो होगी क्योंकि ग्राउंड स्टेशनरी और कोई स्लिपिंग नहीं हो रही। तो अगर आप देखो तो सेंटर ऑफ मास के रिस्पेक्ट में इसकी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में ओमेगा डबल डैश आर आ जाएगी और फिर सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी आप इसमें ऐड कर दोगे तो ये हमारा बैलेंस होना चाहिए, तब जाके इसकी वेलोसिटी ज़ीरो होगी। तो v double dash is equal to आ जाएगा ओमेगा डबल डैश आर। तो अगर हम इस इक्वेशन में पुट कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, two omega double dash R is equal to V. यहाँ से आप देख सकते हो ओमेगा डबल डैश की वैल्यू क्या आ गई, वी बाई टू आर। तो ये हमारा लोअर प्लेट्स के लिए, लोअर सिलेंडर के लिए हो गया और ये अपर सिलेंडर के लिए हो गया। अगर आप रेशियो देखो omega dash by omega double dash, वो हमारा क्या आएगा, three V by two R into two R by V. तो ये फाइनली क्या आ गया थ्री। तो जो अपर सिलेंडर है वो three times more angular speed उनकी होगी लोअर सिलेंडर के कंपैरिजन में। तो आंसर हमारा थ्री है, ऑप्शन बी।